Hello students, welcome to study with concepts. So आज हम लोग आज की क्लास में हम लोग एक NCERT exercise 1.1 का हम लोग क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखेंगे। सो, इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि name the property under multiplication used in each of the following. यहाँ पर ये जो मल्टीप्लिकेशन में कौन कौन सी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर यूज हो रही है इन तीनों क्वेश्चन में, हमें उन प्रॉपर्टीज़ का नाम बताना है। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर ये जो आपका जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन यहाँ पर क्या दे रखा है, पहला क्वेश्चन क्या है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ minus four by five into one equals to one into minus four by five equals to minus four by five. So ये जो आपका यहाँ पर जो क्वेश्चन दे रखा है, है ना, हाँ ये एक्चुअली ये क्या है, ये यहाँ पर माइनस फोर बाय फाइव नहीं है, है ना, ये माइनस फोर बाय फाइव यहाँ पर नहीं है, ठीक, हम इसको ऐसे ही समझ लेते हैं। यहाँ पर आपका माइनस फोर बाय फाइव नहीं है। क्लियर, एक सेकेंड, हाँ यहाँ पर आपका माइनस फोर बाय फाइव नहीं है, ये चीज़ ठीक। तो देखिएगा इसको हम लोग कैसे करेंगे, हम बता हम कैसे बताएंगे कि इसमें कौन सी प्रॉपर्टी लगी है। तो देखो, एक आप लोगों ने सुना है क्या, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी। मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी क्या कहता है कि किसी भी नंबर को आप वन से बाद में मल्टीप्लाई कर दो या फिर किसी भी नंबर को आप वन से पहले मल्टीप्लाई कर दो, आपको वैल्यू हमेशा यहाँ पर क्या मिलेगी, सेम ही मिलेगी। देखो आपने यहाँ पर वन को मल्टीप्लाई किया है कब, किसी नंबर के बाद, और यहाँ पर आपने वन को मल्टीप्लाई किया है कब, उसी नंबर के पहले, तो आपको वैल्यू आपको हमेशा सेम ही मिलेगी। कितनी, माइनस फोर बाय फाइव ही मिलेगी। देख लो, minus four by five into one minus four by five ही होगा, one into minus four by five minus four by five ही होगा। तो यहाँ पर आइडेंटिटी कौन सी लग रही है, यहाँ पर आइडेंटिटी लग रही है आपकी one is the multiplicative identity, multiplicative identity. So पहले यहाँ पर क्वेश्चन का क्या आंसर हो जाएगा कि भैया यहाँ पर आपकी प्रॉपर्टी कौन सी लगने वाली है, वो लगेगी one is multiplicative identity. Clear हो गया सभी लोगों को, ठीक है। उसी प्रकार से सेकंड क्वेश्चन देखिएगा, सेकंड क्वेश्चन क्या है कि minus thirteen upon seventeen into minus two by seven equals to minus two by seven into minus thirteen by seventeen. अब यहाँ पर आपने क्या किया है, यहाँ पर देखिएगा, इसको मैं मान लेता हूँ ए, माइनस टू बाय सेवन है बी, बीच में लगा है इंटू, है ना। माइनस टू बाय सेवन को मैंने क्या माना है बी, तो मैंने यहाँ सबसे पहले बी लिख लिया, into minus thirteen by seven मेरा क्या है ए है, तो मैंने इसको यहाँ पर लिख लिया ए। तो आपने इस यहाँ पर क्या किया, आपने a into b equals to b into a किया है, मतलब यहाँ पर आपने एल एच एस में लेफ्ट हैंड साइड में ए पहले लिख लिया और बी बाद में।
और राइट हैंड साइड में आपने क्या किया, बी पहले लिख लिया और ए बाद में, तो बात एक ही है, चाहे आप ए इंटू बी कर लो या फिर आप बी इंटू ए कर लो, आपको आंसर क्या मिलना है, सेम ही मिलना है। तो ये कौन सी आइडेंटिटी हम उन लोगों ने पढ़ी थी कि ए इंटू बी और बी इंटू ए बराबर होता है, तो ये हम लोगों ने पढ़ी थी कम्यूटेटिव आइडेंटिटी, पढ़ी थी या नहीं, कम्यूटेटिव आइडेंटिटी। क्लियर हो गया। तो हमें यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ आइडेंटिटी का नाम बस बताना था। सो आइडेंटिटी यहाँ पर कौन सी हो जाएगी, मीन्स हमें सिर्फ प्रॉपर्टी का नाम बताना था। सो प्रॉपर्टी कौन सी हो जाएगी, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी या फिर कम्यूटेटिव आइडेंटिटी, आप कुछ भी कह सकते हैं ना, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी करके लिख देना तो ज़्यादा अच्छा है। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या दे रखा है, अगला क्वेश्चन है minus nineteen by twenty nine into twenty nine by minus nineteen equals to one. अब देखो ये क्वेश्चन तो अभी हमने लास्ट क्वेश्चन में ही किया था, क्या कि आप ए को ऐसे किससे मल्टीप्लाई करोगे कि आपको वन मिल जाए, तो आप किससे करोगे, उसके रेसिप्रोकल से, मींस वन अपॉन ए से। तो ये मैंने आपको किस में बताया था, मल्टीप्लिकेटिव, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में बताया था। किसमें बताया था, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो देखो वही तो है, माइनस नाइनटीन बाई ट्वेंटी नाइन को आपने मल्टीप्लाई किया इसके रेसिप्रोकल से, जो कि क्या है twenty nine upon minus nineteen, तो आपको क्या मिल रहा है, वन मिल रहा है। तो ये किसके थ्रू मिल रहा है, ये कौन सी प्रॉपर्टी के थ्रू मिल रहा है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स के थ्रू। क्लियर हो गया यहाँ पर सभी लोगों को, ठीक है। अब मैं एक बार में यहाँ पर तीनों की प्रॉपर्टीज लिख देता हूँ, यहाँ पर क्या क्या यूज हो रहा है। पहले वाले क्वेश्चन में यूज हो रही है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, सेकंड क्वेश्चन में क्या यूज हुआ था, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, और थर्ड क्वेश्चन में क्या क्या यूज हुआ है, मल्टीप्लिकेटिव, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। क्लियर। बस यहाँ पर हमसे सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टीज का नाम पूछा था इस क्वेश्चन में, मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज का, तो हमने यहाँ पर बता दिया। पहले का है मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, दूसरा है कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी और तीसरे क्वेश्चन में लग रही है मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था आपका यहाँ पर फिफ्थ क्वेश्चन के आंसर्स, है ना। अगर आपको इस क्वेश्चन में अगर कहीं पर भी डाउट हो तो आप मुझसे यहाँ पर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। क्लियर। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ में। जब तक के लिए अभी तक अगर आप लोगों ने किसी ने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भैया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा। ठीक है, चलिए तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स करेंगे। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।